गाइस आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल पे। मैं रोहित आप सभी के साथ। आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा खास होने वाली है, तो वीडियो को बिल्कुल पूरा देखते रहिए। चैनल को नहीं किया सब्सक्राइब, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। देखिए, अब मैंने आप सभी के सामने इस जगह निफ्टी का चार्ट ओपन किया। देखिए, मार्केट में हमेशा दो लोग होते हैं। एक लोग वो होते हैं जो हमेशा मार्केट में सेलिंग करने के लिए आते हैं और एक लोग वो होते हैं जो हमेशा मार्केट में बाइंग करने के लिए आते हैं। अगर मैं आपको बिल्कुल सिंपल भाषा में मैं आपको बताऊं तो मैं आपको बताना चाहूँगा, एक लोग वो आपके सामने होते हैं जो कॉल बाइंग करते हैं और दूसरे लोग वो होते हैं जो आपके पुट बाइंग करते हैं। कॉल बाइंग करने का मतलब होता है कि मार्केट आपका ऊपर जाएगा जब आपको प्रॉफिट होगा, और पुट बाइंग करने का मतलब होता है कि मार्केट आपका नीचे होगा जब आपको प्रॉफिट होगा। अब देखिए, आपको इतना तो समझ में आया होगा कि भाई आपको अगर मार्केट में काम करना है तो आपको कॉल बाइंग करना पड़ेगा, या अगर मार्केट में आपको काम करना है इस जगह पुट आपको बाइंग करना पड़ेगा। ठीक है, दोनों में से आपको एक बाइंग करना पड़ेगा। लेकिन सबसे बड़ा देखिए इस जगह समझ में आता है कि आपको कब बाइंग क्या करना चाहिए। तो उसके लिए देखिए आपको सिखाया गया है कि भाई आपके मार्केट में एक इस जगह रजिस्टेंस होता है ऊपर की साइड और एक नीचे की साइड आपका सपोर्ट होता है। लेकिन अभी तक काफ़ी लोगों को यही समझ में नहीं आता है कि जो रजिस्टेंस और सपोर्ट है उसको कैसे काम करना है, उसको कैसे काम करके काम करना है, काफ़ी लोगों को यही समझ में नहीं आता। तो यहाँ पे देखिए मैं आपको बताना चाहूँगा, इस जगह जो सपोर्ट है वो सपोर्ट पे काफ़ी लोग इस जगह कॉल बाइंग करते हैं, क्योंकि उनको लगता है कि भाई जो सपोर्ट है यहाँ पे आपको कॉल बाइंग करना है, और सिखाया भी यही जाता है कि भाई इस जगह आपको कॉल ही बाइंग करना है क्योंकि यहाँ पे आपका रिस्क कम है। ठीक है, दूसरे वो लोग होते हैं जो रजिस्टर पर सेलिंग करते हैं, यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है ऊपर के लेवल पर सेलिंग करते हैं। नीचे का जो लेवल होता है उसको सपोर्ट कहलाया जाता है, जो कि आपको दिखाई दे रहा है नीचे की साइड सपोर्ट है, और ऊपर की साइड जो होता है वो रजिस्टेंट होता है। रजिस्टेंट पर काफ़ी ज़्यादा लोग इस जगह सेलिंग करते हैं। लेकिन इसको यूज कैसे करना है काफ़ी लोगों को ये नहीं पता है कि भाई कैसे यूज करना है, कहाँ पे सेलिंग करना है, कहाँ पे बाइंग करना है। तो ये सब कुछ मैं आपको बताने वाला हूँ बिल्कुल लाइव मार्केट में। देखिए, जैसे कि मैंने आपको शुरुआत में बताया कि मार्केट में दो तरीके के लोग होते हैं, एक लोग बाइंग करते हैं, एक लोग सेल करते हैं। अब देखिए, आपका जो बाइंग करने का तरीका है वो किस लेवल में और कैसे चार्ट में होना चाहिए। जैसे कि आपको ये चार्ट दिखाई दे रहा है जो मैंने आप सभी के सामने लगाया है, ये चार्ट अगर आप देखोगे 21 तारीख से लेके देखिए 29 तारीख तक देखोगे तो देखिए यहाँ पे मैं आपको प्राइस दिखाना चाहूँगा।
अब यहाँ पे अगर आप
नीचे की इसकी प्राइस है चौंतीस हज़ार की। कितने की प्राइस है? चौंतीस हज़ार की। ऊपर के प्राइस की अगर मैं बात करूँ तो ऊपर की इसकी प्राइस आपको दिखाई दे रही है पैंतीस हज़ार आठ सौ की। ठीक है, यानी अगर आप देखोगे तो यहाँ पे क्या है, आपका मार्केट बुलिश है, यानी मार्केट आपका ऊपर की साइड जाने की कोशिश कर रहा है कंटिन्यू, लेकिन मार्केट कभी भी सीधा नहीं चलता, ये मैं आपको दिखाना चाहूँगा। अब इस पूरे मार्केट में दो तरीके से काम करने वाले लोग होंगे। एक लोग वो होंगे जो इस जगह कॉल बाइंग करते होंगे और दूसरे लोग वो होंगे जो इस जगह पुट बाइंग करते होंगे। ठीक है, आप मेरी बात को बिल्कुल समझिए। अब देखिए यहाँ पे कॉल बाइंग करने का क्या होता है, इसको मैं आपको बताता हूँ कि जब भी मार्केट आपका सपोर्ट पे आता है इस जगह, आप इस जगह कॉल बाइंग कर सकते
अच्छा तरीका आपको कॉल कब बाइंग करना है जी, आपका जो सपोर्ट है इस सपोर्ट पे कॉल कब बाइंग करना है, जब आपका मार्केट तेज़ी में है। जब देखिए आप चार्ट देखिए ना कि आपका चौंतीस हज़ार के मार्केट आपका पैंतीस हज़ार आठ सौ आ गया, यानी मार्केट तेजी में तेजी में होता है उस जगह हम सीई बाइंग कर सकते हैं क्योंकि मार्केट आपका तेजी में है।
मार्केट आपका इस जगह
और कब बाइंग करते हैं, जब आपका करेक्शन होता है इस जगह, ये आपका करेक्शन आ रहा है कंटिन्यू, आप देख रहे हो कि इस जगह जो सपोर्ट पे आता है और सपोर्ट पे आने के बाद कंटिन्यू इसमें तेज़ी दिखाई देती है, अपने रेजिस्टेंस के पास जाता है। देखिए ऊपर की साइड इसका रेजिस्टेंस आपको दिखाई दे रहा है, ये आपको दिखाई दे रहा है। लेकिन सही तरीका ये होता है कॉल को बाइंग करने का। इस जगह पुट को बाइंग करने का क्या सही तरीका होता है, पुट को आप जब बाइंग करते हो जब आपका देखिए ऊपर की साइड, यानी अगर मैं बात करूँ अपने रजिस्टेंस के पास जब आपका बाज़ार होता है उस जगह हम क्या कर सकते हैं, उस जगह हम पुट को बाइंग कर सकते हैं। लेकिन ये आपका रिक्सी है, तेज़ी के बाज़ार में आप पुट अगर बाइंग करते हो तो वो आपका रिक्सी कहलाता है क्योंकि आपका बाज़ार तेज़ी के साथ है। ये इस जगह ऊपर की साइड ब्रेकआउट भी दे सकता है, ठीक है, लेकिन नीचे की साइड क्यों नहीं देगा, क्योंकि भाई बाज़ार आपका तेज़ी में है। इस जगह अगर आप देखोगे तो बाज़ार कंटिन्यू आपका तेज़ी के रुझान में आपको दिखाई दे रहा है।
अगर आप
कॉल बाइंग करते हो और अगर आप पुट बाइंग करते हो तो ये चीज़ें आपको पता होना चाहिए। मान लीजिए कि अगर आपने कॉल बाइंग किया, आपने सीई बाइंग किया, तो वो सीई आप कैसे बाइंग करोगे। देखिए अपनी ओपनिंग अगर आपकी नीचे की साइड हुई है, जैसे कि अगर मैं बात करूँ 320 पे आपकी ओपनिंग हुई है और जो ब्रेकआउट होना है वो ऊपर की साइड ओपन होना है। देखिए यहाँ पे 350 पे अगर ब्रेकआउट होना है और 350 पे ही क्लोजिंग अगर मिलती है तो इस जगह आप इस जगह सीई बाइंग कर सकते हो, क्योंकि ब्रेकआउट और क्लोजिंग ये काफ़ी मायने रखती है। अगर आप इस जगह देखिए पीई बाइंग करना चाहते हो, आपको देखिए इस जगह पीई बाइंग करना है, तो मान लीजिए आपके देखिए कोई आपके स्टॉक की या आपके पुट की इस जगह प्राइस है दो सौ बीस रुपये, ठीक है, दो सौ बीस रुपये किसी की प्राइस है और उसका ब्रेकआउट और आपकी क्लोजिंग, ब्रेकआउट और क्लोजिंग जो अभी मैं आपको आगे वीडियो में होना है और ब्रेकआउट इस जगह होना है वो मैं आपको दिखाना चाहूँगा दो सौ पचास रुपये पे।
क्लोजिंग में बताऊंगा
तो 250 पे जैसे ही ये क्लोजिंग देता है।
होता है इस जगह
बेरिश चार्ट, अगर जैसे कि अभी मैं बात करूं तो देखिए इस जगह बिल्कुल प्रेजेंट में, बिल्कुल प्रेजेंट में अगर आप देखोगे मार्केट बिल्कुल लाइव आपको चलते हुए दिखाई दे रहा है। मार्केट में बिल्कुल लाइव देखिए इस जगह आपको मूवमेंट आपको दिखाई दे रही है।
इस जगह अगर आप देखोगे तो यहाँ पे देखिए छत्तीस हज़ार दो सौ, छत्तीस हज़ार दो सौ से बाज़ार नीचे की साइड आ चुका है। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ, इसने जो लो मारा था वो यहाँ पे देखिए पैंतीस हज़ार के समथिंग का लो मारा था। नीचे की साइड अगर आप देखोगे पैंतीस हज़ार के समथिंग का इसने लो मारा। यहाँ पे क्या होते हुए दिखाई दे रहा है, यहाँ पे देखिए ये हाई मारता है ऊपर की साइड और नीचे की साइड आपको लो दिखाई दे रहा है। फिर ऊपर की साइड एक हाई आपको दिखाई देता है, फिर नीचे की साइड आपको एक लो दिखाई देता है, फिर ऊपर की साइड आपको एक हाई दिखाई देता है और फिर नीचे की साइड आपको एक लो दिखाई देता है। तो यहाँ पे मार्केट क्या हो रहा है भाई, मार्केट इस जगह छत्तीस हज़ार से आपका पैंतीस हज़ार के नीचे आ चुका है। यानी अगर मैं बात करूँ तो इस जगह आपको बारह सौ पॉइंट का देखिए यहाँ पर लॉस होते हुए दिखाई दे रहा है मार्केट के अंदर। मार्केट इस जगह आपको बेरिश दिखाई दे रही है। तो ऐसी मार्केट में आपको क्या करना चाहिए भाई, आपको ऊपर की साइड सेलिंग करना चाहिए और नीचे की साइड आपको बाइंग करना चाहिए। लेकिन मार्केट में अगर आप रोल ओवर देखोगे तो मार्केट आपको बेरिश है। देखिए नीचे की साइड आपको आता है और ऊपर की साइड, जहाँ पे मार्केट आपको क्या दिखाई दे रहा है, यहाँ पे मार्केट आपको बेरिश दिखाई दे रहा है। ठीक है, ये बेरिशपन में देखिए मार्केट काम करते हुए ऊपर के लेवल पे, यानी अगर मैं बात करूँ ऊपर के लेवल पे, अब जब भी कॉल बाइंग करोगे तो वहाँ पे रिस्क ही है, क्योंकि हमेशा रिस्क आपको बना रहेगा।
ऊपर दिखाई दे रहा है।
मार्केट कभी भी देखिए वहाँ से नीचे की साइड आते हुए मैंने अभी आपको समझाया है कि देखिए जैसे ही आपको अगर ब्रेकआउट देखना है तो उसके नीचे क्लोजिंग क्यों इंपॉर्टेंट है।
कि दिखाई देगा।
यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे देखिए क्लोजिंग नहीं मिला, बिल्कुल टच किया है। यहाँ पे देखिए नीचे गया है लेकिन क्लोजिंग नहीं दिया है। लेकिन यहाँ पे जैसे ही अगर आप देखोगे तो यहाँ पे क्लोजिंग मिला है। यहाँ पे क्या हो गया, यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ब्रेक डाउन देखिए यहाँ पे आपको देखने को मिला है, ब्रेक डाउन। जैसे ही देखिए ब्रेक डाउन आपको यहाँ पे देखने को मिला, मान लीजिए जी आपकी तीन सौ रुपये की प्राइस है, ये आपका काफ़ी ज़्यादा देखिए तेज़ी से नीचे की साइड गया और यहाँ पे देखिए जो आपको बढ़िया प्रॉफिट देखने को मिला वो आपको देखिए यहाँ पे कम से कम सौ पॉइंटों की आपको गिरावट देखने को मिली। तो जब भी देखिए अगर एक कैंडल है, जैसे कि एक जो कैंडल है, इस कैंडल ने देखिए ऊपर ओपनिंग दी है और नीचे क्लोजिंग दी है, तो ये काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से आपको नीचे आते हुए दिखाई देगा। अब जैसे ही देखिए यहाँ पे आपको जो अभी क्या था, अभी आपका जो रेजिस्टेंस, ये अभी आपका सपोर्ट था, देखिए ये क्या था, अभी सपोर्ट था। अब यही आपका देखिए कहीं ना कहीं एक रेजिस्टेंस का काम करेगा, जो कि आपको देखिए यहाँ पे देखने को मिलेगा। ये कहीं ना कहीं आपको एक अब रेजिस्टेंस का काम करते हुए दिखाई देगा। तो मैं आपको एक फार्मूला बताना चाहूँगा कि जो आपका पहला सपोर्ट होता है वो आने वाला रेजिस्टेंस होता है और जो रेजिस्टेंस होता है वो आने वाला सपोर्ट।
तो शुरुआत होता है।
मैं बताया था कि भाई कॉल और पुट को दो तरीके से आप बाइंग कर सकते हो। तो यहाँ पे देखिए दोनों तरीके मैं आपको बताना चाहूँगा। आपका देखिए ये आपका पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम है, ऊपर से देखिए नीचे तक। मैं अगर मैं बात करूँ तो इस जगह देखिए मैं एक आपको बॉक्स बना के दिखाऊंगा और जब बॉक्स अगर आप देखोगे तीन सौ पॉइंट की रेंज में आपको ये बॉक्स देखने को मिलेगा। अब इस बॉक्स में अगर आप देखोगे तो आपको देखने को मिलेगा कि देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये बाज़ार को देखिए, अगर मैं बात कहूँ इस जग, इस जगह नीचे की साइड पैंतीस हज़ार पाँच सौ के लेवल को देखिए क्रॉस करने की कोशिश कर रहा है, लेकिन एक बार भी क्रॉस नहीं किया।
आज के दिन देखिए इसने क्रॉस किया। जहाँ पे अगर मैं बात करूँ, एक मैंने कॉल भी दिया था आपको अपने Telegram चैनल पे, आज के दिन इसने क्रॉस किया, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या कर सकते थे, हम तो दो तरीके से काम कर सकते थे। हम इस जगह पुट ऊपर की साइड भी बाइंग कर सकते थे और हम पुट इस जगह भी बाइंग कर सकते थे। इस जगह देखिए, जबकि बाज़ार आपका नीचे की साइड जैसे ही क्रॉस होगा, जो मैं आपको लिखना चाहूँगा 35,500 के नीचे जब भी क्रॉस होगा तो हम इस जगह भी पुट को बाइंग और हम ऊपर के लेवल को भी पुट के तरीके से बाइंग कर सकते हैं।
कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे
क्या होगा, जब भी इसने लेवल को तोड़ा तो लेवल को तोड़ने के बाद इसमें एक शार्प आपको देखिए यहाँ पे गिरावट आपको दिखाई देती है। और जो गिरावट इतनी जल्दी होती है कि अगर आप नीचे की साइड देखोगे तो इसमें देखिए पैंतीस हज़ार, इस जगह पैंतीस हज़ार चार सौ के समथिंग, यानी अगर मैं बात करूँ हाल ही के अंदर देखिए इसमें 100 पॉइंटों के अंदर देखिए गिरावट आपको देखने को मिली। यानी अगर मैं बात करूं जब भी बाज़ार अपने सपोर्ट को तोड़ता है तो इतनी जल्दी आपको गिरावट देखने को मिलती है और जो आपने पुट खरीदा होता है वहाँ पे आपको इतनी जल्दी देखिए प्रॉफिट होते हुए दिखाई देती है।
क्योंकि अगर मैं
बात कहूँ जहाँ पे क्या होते हैं, काफ़ी लोगों के एसएल लगे होते हैं, काफ़ी लोगों के क्या लगे रहते हैं, एसएल लगे होते हैं, तो वो एसएल आपके हिट होते हैं। जैसे ही आप देखोगे तो एसएल आपके हिट होते हैं। एसएल हिट होने के बाद आपकी सेलिंग का जो प्रेशर होता है, जो सेलिंग आपको देखने को मिलती है वो काफ़ी हाई प्रेशर से आपको देखने को मिलती है। क्योंकि अगर आप देखोगे तो देखिए कितनी बार देखिए इसने इस सपोर्ट को लिया। अगर मैं बात करूं इस जगह तो आपको देखने को मिलेगा, देखिए यहाँ पे आपको देखिए यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा 24, 25, 26, 27 और देखिए 30 तारीख कंटिन्यू सपोर्ट को लिया, लेकिन जैसे ही सपोर्ट को इसने तोड़ा तो आपको प्रेशर देखने को मिला।
अगर मैं बात
बात करूं कॉल को कैसे बाइंग करना चाहिए तो यहाँ पे देखिए आपको साइडवेज आपको मार्केट दिखाई दे रहा है। हमने अभी जाना है कि देखिए इस जगह पुट को कैसे बाइंग करना चाहिए और कैसे बड़ा मूवमेंट आपको देखने को मिलता है इस जगह पुट में, ठीक है। लेकिन कॉल को कैसे बाइंग करना चाहिए ये काफ़ी लोगों के मन में सवाल आता है। तो यहाँ पे आपको क्या दिखाई दे रहा है, यहाँ पे आपको एक रेंज दिखाई दे रही है। अभी हमने क्या बात की थी कि कॉल को आप बाइंग, देखिए अगर मार्केट आपकी तेज़ी की रेंज में है तो वहाँ पे आप नीचे सपोर्ट पे जब भी बाज़ार आता है तो इस जगह आप बाइंग कर सकते हो सपोर्ट पे। लेकिन यहाँ पे बाज़ार आपका देखिए यहाँ पे रेंज बाउंड है। रेंज बाउंड मार्केट में आप कैसे बाइंग कर सकते हो, एक तो आप इस जगह जब भी आपका बाजार देखिए 35,500 के समथिंग आता है, यानी इस जगह सपोर्ट लेता है। अगर आपको लगता है कि भाई मुझे सीई में काम करना है या मुझे कॉल में काम करना है तो आप इस जगह सपोर्ट पे बाइंग कर सकते हो। या फिर दूसरा तरीका आप सभी के लिए रहेगा कि इसका देखिए ऊपर का जो आपका रजिस्टेंस है, इस रजिस्टेंस को जब भी जब पार करेगा जब आप बाइंग कर सकते हो। तो दो तरीके से आप इस जगह भी बाइंग कर सकते हो, एक नीचे के लेवल पे एक ऊपर के जो बड़ा मूवमेंट आपको देखने को मिलता है, जैसे कि आज जो मैंने आपको देखे इस जगह पीई बाइंग करने के लिए दिया था, उसमें बड़ा मूवमेंट क्यों देखने को मिला?
मार्केट में
क्योंकि इसने अपने सपोर्ट को तोड़ा था, जो कि देखिए यहाँ पे अगर आप देखोगे तो कंटिन्यू तीन दिन से जो अपने सपोर्ट को नहीं तोड़ रहा था और आज के दिन इसने अपने सपोर्ट को तोड़ा तो एक बड़ा मूव देखने को मिला। अब आपको ये देखना है, जब भी आप देखिए इसके बीच में अगर आप काम करोगे, देखिए अगर मैं बात करूं आप सीई में काम कीजिए या आप पीई में काम कीजिए, ठीक है, जब तक आप इस रेंज के अंदर काम करोगे तो आपके काफ़ी स्टॉप लॉस हिट होंगे। इस जगह देखिए स्टॉप लॉस आपके हिट होंगे। अगर आप इस रेंज के बाहर निकलने पे काम करोगे तो वहाँ पे आपको बड़ा मूव देखने को मिलेगा। अब ये आपका डिसीजन होना चाहिए कि आपको कैसे काम करना है।